जिसे देखते ही भूख दुगना हो जाए, आज मैं वही रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अंजू और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Anju Kitchenlive में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ aloo tikki chaat. यह चाट जितना बनाना आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। इतना अच्छा यह चाट बन करके तैयार होते हैं कि बनाकर और खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा और आप जिसे खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम मज़ेदार aloo tikki chaat बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे 200 ग्राम white matar को रात भर के लिए भिगो कर छोड़ दिया था। आप चाहें तो इसे 7 से 8 घंटे के लिए भी भिगो कर छोड़ सकते हैं। बहुत ही अच्छे से ये फूल जाएंगे। तो बस अब इसका पानी हटा देंगे और इसे कुकर में ट्रांसफ़र करेंगे। अब यहाँ पे हमने लिए हैं दो बड़े साइज के आलू, जिसे हमने बड़े बड़े क्यूब्स में काट लिए हैं। देखिए इस तरह से मटर के साथ आलू बॉईल होते हैं तो चाट खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगते हैं। तो अब इन सब आलू को इसमें डाल देंगे और इसके ऊपर तक पानी डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने ऊपर तक पानी डाल दिया है और अब बॉईल होने के लिए डालेंगे थोड़ा सा नमक और कलर के लिए हल्दी पाउडर। यहाँ पे बिल्कुल भी ज़्यादा नमक ना डालें, नमक से मटर अच्छे से बॉईल होते हैं, इसलिए बॉईल होने के लिए ही थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब कुकर का ढक्कन बंद करके इसे मीडियम फ्लेम पे चार सीटी आने देते हैं। तब तक आलू टिक्की बना लेते हैं। तो इधर हमने चार मीडियम साइज के आलू को अच्छे से बॉईल कर लिया था और उसे ठंडा कर ले। अब इसे अच्छे से मैश कर लेते हैं। तो हमने स्पून की मदद से इसे अच्छे से मैश कर लिया है। आप चाहें तो इसे पोटैटो मैशर से भी मैश कर सकते हैं। तो ये हमारा आलू अच्छे से मैश हो गया है। तो अब इसमें डालेंगे उबले हुए मटर। मटर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आता है आलू टिक्की का। अब स्पाइसी के लिए हरी मिर्च डालेंगे। इसकी क्वांटिटी आप थोड़ा कम या ज़्यादा रख सकते हैं। कलर के लिए हल्दी पाउडर और आधा चम्मच यहाँ पे Garam masala powder डालेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। अब स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और फ्रेश कटी हुई धनिया पत्ता। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो ये हमारा आलू टिक्की बनाने के लिए रेडी हो गया है। लेकिन अगर आप इसे कुछ देर फ्रिज में रख देंगे तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा और आलू टिक्की बहुत ही बढ़िया बनेंगे। और इधर हमारा कुकर में अच्छे से चार सीटी लग गई है और इसका प्रेशर भी निकल गया है। तो चलिए अब चेक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मटर और आलू बहुत ही अच्छे से कुक हुए हैं। देखिए आलू भी अच्छे से कुक हुआ है। मैं आपको आलू टच करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए आलू बहुत ही अच्छे से मैश हो जा रहे हैं। इतना हमें मटर और आलू को बॉईल करना है कि मटर साबुत भी दिखना चाहिए और पका हुआ भी होना चाहिए। अगर मटर कच्चे हैं तो आप एक सीटी और लगा सकते हैं। ये मटर पे डिपेंड करता है, कभी-कभी आपको ज़्यादा सीटी भी लगानी पड़ सकती है, कभी-कभी चार सीटी में भी हो जाती है।
आलू से चाट का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। तो इन सभी को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो अब इसे रखते हैं साइड में और चलते हैं इसका तड़का लगाने के लिए, क्योंकि तड़का लगाने से इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हमने दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाला है, आधा चम्मच जीरा, एक सूखी लाल मिर्च और दो तेज़पत्ता। और इसके साथ यहाँ पे दो चुटकी Hing डालेंगे। Hing से बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है और एसिडिटी भी नहीं होंगे, क्योंकि मटर खाने से बहुत लोगों को एसिडिटी हो जाती है, तो उसे ध्यान में रखते हुए Hing को ज़रूर डालें। और आधा इंच अदरक को हमने बारीक बारीक काट लिया था, उसे डाल दें। और अब यहाँ पे हमने डाला है एक midium size के प्याज, इसे हमने लंबाई में काट लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और प्याज को एक से दो मिनट के लिए यहाँ पे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो अब यहाँ पे डालेंगे एक midium size के टमाटर को बारीक काट करके और इसके साथ ही यहाँ पे नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच यहाँ पे भर के Kashmiri lal mirch डालेंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करते हुए पकाएंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और बाकी चीज़ें भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो अब यहाँ पे बॉईल किया हुआ मटर और आलू को डाल देते हैं। बहुत लोग इसमें तड़का लगाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप इसमें तड़का लगा देंगे तो इसका फ्लेवर दुगना हो जाता है। अगर आपने इस तरह से ट्राई नहीं किया है तो एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, आपका यह फेवरेट हो जाएगा। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका कलर कितना प्यारा आया है। और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएंगे तब यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच Chaat masala powder. Chaat masala डालना बहुत ज़रूरी है, तभी आपका चाट बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और फ्रेश कटी हुई धनिया पत्ता, अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस ये हमारा चाट का Chhola बन करके तैयार हो गया है। तो अब इसे रखते हैं साइड में और चलते हैं आलू टिक्की बनाने की तरफ। तो हाथों पे पहले थोड़ा सा ऑयल लगाकर हाथों को चिकना कर ले। अब यहाँ पे टिक्की का शेप देते हैं। तो हथेलियों पे इस तरह से आलू के मसाला को लेंगे और इसे चपटा देते हुए राउंड शेप देंगे, देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से टिक्की का शेप देते हुए इसे तवे पे फ्राई करेंगे। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो टिक्की फ्राई करने के लिए तवे पे पहले दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और ऑयल को अच्छे से तवे पे फैला दें ताकि टिक्की फ्राई करते समय वह टूटे नहीं। तो यहाँ पे ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब यहाँ पे टिक्की को डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने चार टिक्की पहले एक बार में फ्राई किया है और दो मिनट बाद इसे पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जैसे जैसे आप टिक्की को फ्राई करेंगे इसका कलर एकदम प्यारा आता जाएगा और टिक्की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाएंगे। तो इसी तरह से पलटते हुए पहले टिक्की को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टिक्की बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है और इसमें एक बहुत ही प्यारा सा कलर भी आ गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। तो ये हमने थोड़े से बड़े साइज़ के टिक्की बनाया है। अब चलिए थोड़े छोटे साइज़ के टिक्की बनाते हैं। तो सेम प्रोसेस से आप छोटे साइज़ के भी टिक्की बना सकते हैं। तो आलू टिक्की आप अपने पसंद के अनुसार छोटा या बड़ा बना सकते हैं। हमने दोनों साइज़ के बनाए हैं, थोड़े से बड़े और एक छोटे। तो ये हमारा टिक्की का दूसरा बैच भी फ्राई हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। तो हमने चाट के लिए Chhola और टिक्की दोनों बना लिया है। तो अब चलिए इसे सर्व करते हैं। तो सर्विंग प्लेट में सबसे पहले छोले को डालेंगे। Chhola अगर ठंडा हो गया तो उसे थोड़ा सा गर्म कर लें।
अब यहाँ पे टिक्की को डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पे छोटे साइज़ वाले दो टिक्की लिए हैं, इसके ऊपर भी छोले को डाल देंगे। अब यहाँ पे इमली की खट्टी मीठी चटनी भी आप डाल सकते हैं। हमने इमली का पल्प लिया है, इसके ऊपर एक चम्मच दही डाल देंगे और रोस्टेड जीरा पाउडर, रोस्टेड धनिया पाउडर डालेंगे। सभी मसाले को रोस्ट करके डालें तो फ्लेवर अच्छा आता है। रोस्ट किया हुआ लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। अब यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसके ऊपर हरी मिर्च डालेंगे। तो हरी मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अब इसके ऊपर हमने खीरा डाल दिया है, खीरा से अच्छा टेस्ट आता है। और अब यहाँ पे काला नमक डालेंगे। अगर आपको पसंद है तो यहाँ पे थोड़ा सा नींबू का रस भी निचोड़ देते हैं। वैसे ज़रूरी नहीं है, खट्टापन के लिए हमने दही और इमली का पल्प डाला है। और लास्ट में गाजर और भुजिया से गार्निशिंग कर देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम डिलीशियस aloo tikki chaat बन करके तैयार हो गया है। जितना यह टेम्पटिंग लग रहा है खाने में, उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। और बाहर जो हम लोग जा कर के चाट खाते हैं उससे तो यह कहीं ज़्यादा हेल्दी भी है। तो अगर आपको चाट खाने का मन हो तो इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपके और आपके फैमिली मेम्बर्स में सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की यह aloo tikki chaat की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलती हूँ आपसे बहुत ही जल्द इसी तरह की एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। Good bye.